Good morning students, आज हम पढ़ेंगे partnership accounts साजेधारी खाते हैं इससे पहले हम पढ़ चुके हैं partnership के बारे में क्या होती है फिर उसके बारे में हमने पढ़ा partnership डीड क्या होता है उसमें क्या क्या लिखा जाता है, उसके contents क्या होती है और वो rules कौन से हैं जो partnership deed की absence में लगू होते हैं उसके बाद आएगा partnership accounts की partnership में जो accounts कि इस परकार से रखे जाते हैं तो सबसे पहले इसमें जो खाता बनाया जाता है उसका नाम है profit and loss appropriation account लाभ हानी नियोजन खाता आप profit and loss account के बारे में पढ़ चुके हैं कि लाभ हानी खाता क्या होता है यह है एप्रोप्रियेशन अकाउंट profit and loss appropriation account लाभ हानी नियोजन खाता क्या होता है यह लाभ हानी नियोजन खाता लाभ हानी खाते का ही विस्तार है profit and loss का ही एक विस्तरीत रूब है जो यह परदरशित करता है कि फर्म के शुद लाभ को साज़दारों में कैस से भी भाजित किया गया है इस खाते के डैविट साइड में साज़ेदारों को दे राशियों का जैसे इंट्रस्ट ओन कैपिटल इंट्रस्ट ओन पार्टनर्स लोन सेलरी कमीशन एडसेटरा तथा क्रेडिट साइड में फर्म का शुदलाव नेट प्रोफिट जिसको बोलते हम तथा साज़ेदारों से पराप्त होने वाली राशी साज़ेदारों से क्या पराप्त होता है हमें इंट्रस्ट ओन ड्रोइंग जैसे ड्रोइंग करते हैं वो उसके उपर कई बार फर्म जो है उनसे इंट्रस्ट ले लेती है तो उसका साथा है कि फरम का जो शुदुलाव होता है उसे एक साज़दारों में किस से डिवाइड करना है इस खाते की भी दो साइड होती है एक डेविट साइड और एक रेड़िट साइड डेविट साइड में पार्टनर्स को जो भी एमांट्स दिये जाएंगे बोह लिखे जाते हैं और credit side में उनसे जो amount लिये जाएंगे वो लिखे जाते हैं तो debit side में क्या-क्या दिया जा सकता है उनको जैसे उनकी पूंजी पर ब्याज दिया जा सकता है अगर साज़तारी deed में दिया हो तो उनकी loan दिया है तो उस पर interest मिलेगा कोई extra गाम की है तो salary मिलेगी, commission मिलेगा और credit side में उनसे क्या लिया जा सकता है जो उनकी ड्रॉइंग की होती है उस पर interest लिया जा सकता है और credit side में सबसे पहले net profit को भी लिखा जाता है इन सब का main meaning एक ही line में आ रहा है इसका कि क्योंकि इस खाते में साज़दारी सनलेख के अनुसा बीभाजन योग्य लाव ये याद रखना आपने बीभाजन योग्य लाव divisible profit का नियोजन किया जाता है इसलिए इसे profit and loss appropriation account कहते है appropriation का मतलब होता है नियोजन तो किस चीज़ का नियोजन करना इसमें बीभाजन योग्य लाव जो profit and loss account होता है न वो ये बताता है कि firm को net profit हुआ है या net loss लेकिन profit and loss appropriation account में ये बताया जाता है कि वहाँ पर जो net profit हुआ है उसे किस तरह से साज़दारों में बांटा जाएगा उसका नियोजन उसकी planning जो है वो की जाती है इसलिए इसको profit and loss appropriation account कहते हैं ये आगे बेटा मैंने इसका performer बनाया है आप दे सकते हैं इससे आपको जल्दी याद हो जाएगा ये वाला meaning आपको इससे याद हो जाएगा profit and loss appropriation account इसकी ये debit side और ये इसकी credit side debit side में क्या क्या आता है जो partners को दिया जाएगा जितने भी साज़दार होंगे फर्म को सारी दिये जाने वाले amount debit side में और उनसे जितने भी amount लिये जाएंगे वो सारे credit side जैसे मैंने कि यहाँ भी mention किया है वो सारी चीज़े यहां पे है जै जैसे टू interest on partners capital interest on partners capital salary commission reserve और end में निकलेगा to profit transfer to partners capital account और credit side में क्या क्या आता है मैंने के बुला जैसे कि यह net profit या net loss से शुरू होता है और interest और partners drawing drawing के ओपर जो interest लिये जाएगा वो आ जाएगा और end में अगर debit side ज्यादा है यह क्रेडिट सायथ ज्यादा है प्रोफिट हो सकता है क्रेडिट सायथ ज्यादा आएगी तो profit होगा और debit side ज्यादा आएगी तो क्या आएगी लोस आएगी अब इसी프ORE में से इनकी journal entry निकली है तो ज्रेडिट क्या क्या हो सकती है regarding profit and loss appropriation accounts पहली जैसे उनको क्या देना होता है इंट्रेस्ट ओन पार्टनर्स की कैपिटल के ओपर इंट्रेस्ट देना होता है तो एंट्री क्या होगी इंट्रेस्ट ओन कैपिटल यहीं से शुरू करना है इंट्रेस्ट ओन कैपिटल एकाउंट डेबी टू, partners, capital, account, की, partners की capital पर जो interest देना है, वो partners का जब account बणाएंगे, आप capital account बणाएंगे, इस तरह से आपको नहीं बता चलेगा, जब आप आगे numerical करेंगे, practical करेंगे इसका, तो आपको ज़्यादा clear हो जाएगा, तो क्या entry आईगी partners capital account interest and capital account debit to partners capital account की पुंजी पर जो ब्याल देना है वो कहां पर आपने लिखना है partners के capital account में यह allow कर दिया आप इसको transfer कर देना किसमें यह जो हम बना रहे हैं खाता profit and loss appropriation account तो आपने करना इसको profit and loss appropriation account debit to partners capital account और narration आजाएगी इसकी for interest and capital transfer to profit and loss appropriation account कहने के मतलब है जो भी एक entry होगी उसकी दो-दो entry आएँगी पहले उसको देंगे allow करेंगे वो चीज due करेंगे उसके बाद उसको profit and loss appropriation account में transfer कर देंगे interest and capital account debit to partners capital account और दूसरी entry होगी इसको transfer करने पर profit and loss appropriation account debit to partners capital account second entry होगी बेटा for salary या commission जो है payable to partner अगर कोई साज़ेदारी को साज़ेदारी में अगर किसी partner को salary या commission दिया जाता है तो entry क्या होगी partners salary और commission account debit to partners capital account यह सारा कुछ भी कहां लिखा जाएगा partners के capital account में फिर इसको transfer कर दिया जाएगा कहां पर profit and loss appropriation account में यह due हो गया मैंने कहा ना दो-दो entries आएगी यह due हो गया अब इसको transfer कर देंगे तो entry आएगी profit and loss appropriation account debit to partners salary और commission account थार्ड अब for interest on drawing अब यह उनसे लेना है अहान परव्याज के लिए क्या entry होगी partners capital account यह reverse entry आ जाएगी अभी तक आपने partners capital account को नीचे वाली side बढ़ा है अब यह उपर वाली side आ गया क्योंकि वो दी जाने वाली राशी है यह ली जाने वाली राशी है तो इसमें क्या आएगा partners capital account debit to interest on drawing account यह यह भी अब appropriation account में transfer कर देना तो entry होगी interest आधी entry यही से उठाएंगे interest on drawing account debit to profit and loss appropriation account next fourth entry for transferring a part of profit to reserve के यह बार profit का एक हिससा जो है वो reserve में transfer कर दिया जाता है तो इसके लिए एक ही entry आएगी profit and loss में इस part of profit को transfer करने के लिए तो entry होगी profit and loss appropriation account debit to reserve account for part of profit transfer to reserve part of profit transfer to reserve account next entry last में हम यह सारे जो हमने निकाले हैं वो प्रफोर्मे से ही है कि interest on capital दिये जाता है salary दी जाती है commission दिये जाता है reserve वाड़ी entry होगी फिर interest or partners drawing वाली entry कर ली अब last में profit निकलेगा या loss निकलेगा credit side ज्यादा आएगी तो profit होगा debit side ज्यादा आएगी तो loss होगी तो अब हम profit और loss की भी entry कर लेते हैं जिसके लिए लिखा जाएगा for transfer of balance of profit and loss appropriation account लावानी नियोजन खाते के शेश को अस्तांतरित करने के लिए अगर profit होगा तो entry होगी profit and loss appropriation account debit to partners capital account for profit transfer to partners capital account की जो भी profit है वो transfer बाद में कर देना कहां पर partners के capital account वे और अगर loss होगी तो reverse entry कर दो इसकी partners capital account debit to profit and loss appropriation account for loss transfer to partners capital account ये पांच entry थी जो आपने किस तरह से याद करनी है इसका परफोर्मा आपने याद रखना है परफोर्मे को अगर आप याद रखेंगे तो आपको ये entries जो है वो याद हो जाएंगी अपने